Knoevenagel condensation reaction है, ठीक है गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है Knoevenagel condensation reaction. Knoevenagel condensation reaction में क्या होता है कि आप एक एल्डिहाइड लोगे और उसके साथ में एल्डिहाइड या कीटोन ले सकते हैं, उसके साथ में एक मेथिलीन ग्रुप युक्त कंपाउंड लेंगे और उसकी रिएक्शन किसी बेस की प्रेजेंस में करवा देंगे। ओके, तो वो रिएक्शन आपकी नोवेंजेल कंडेंसेशन रिएक्शन कहलाती है। यानी एक एल्डिहाइड या कीटोन की कार्बनिक क्षार की प्रेजेंस में हम अभिक्रियाशील मेथेनिल युक्त जो समूह होगा उस वाला का जो कंपाउंड है उसके साथ उसकी रिएक्शन करवा दी जाए तो वो नोवेंजेल कंडेंसेशन रिएक्शन कहलाती है। जैसे एग्जांपल देखते हैं हम, एल्डिहाइड ये हमने एल्किल एल्डिहाइड ले लिया और ये एथिल मेलोनेट ले लिया। जो एथिल मेलोनेट है उसमें ये सक्रिय मेथिलीन समूह है। ओके गाइस, तो मेथिलीन सक्रिय वाला जो मेथिलीन समूह है वो वाले ही कंपाउंड हमारे को लेना है इस रिएक्शन में। ये बेस ले लिया, अब बेस की प्रेजेंस में इसकी रिएक्शन करवाएं तो पहले ये कंपाउंड बनेगा, अगर इसका जल अपघटन करवा दे तो हमारे पास एक एसिड वाला कंपाउंड बनता है। ओके गाइस, जैसे दूसरा एग्जांपल देखिए आप, उससे बिल्कुल समझ में आ जाएगा आपके। उसके बाद में हम देखेंगे इसकी रिएक्शन मैकेनिज्म क्या है। ये देखिए आपके पास एक एल्डिहाइड है, ये एरोमेटिक एल्डिहाइड हमने लिया है। इसकी रिएक्शन हम मेथिलीन ग्रुप वाले एक कंपाउंड से करवा देते हैं। सक्रिय मेथिलीन ग्रुप वाला एक कंपाउंड है ये, इसके साथ इसकी रिएक्शन करवा दी हमने, तो क्या होगा अब देखिए यहां से हमारे पास जो कंपाउंड है वो क्या बनेगा, अल्कोहलिक एनएच3 या पाइरिडीन होता है ना, उसकी प्रेजेंस में रिएक्शन करवाते हैं तो हमारे पास एक इंटरमीडिएट जैसा कंपाउंड ये सब बनता है और इसके बाद हमारे को सिनेमिक एसिड मिलता है। इसका अगर हम डीकार्बोक्सिलेशन कर दें और हाइड्रोलाइसिस कर दें, पहले हाइड्रोलाइसिस होगा उसके बाद में डीकार्बोक्सिलेशन होगा, उससे हमें सिनेमिक एसिड मिलता है। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, इसकी अगर रिएक्शन याद रखने का तरीका देखें तो ये क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप एच टू ओ रिमूव कर सकते हैं। देखिए एच टू ओ रिमूव होगा तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे दो है, तो दोनों क्या करेंगे, डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेंगे, ऐसा कंपाउंड बनेगा। अब क्या करें, इसका हाइड्रोलाइसिस करें। हाइड्रोलाइसिस में आप करोगे तो ये जो ये पूरा ग्रुप है ये सी डब्ल्यू एच में कन्वर्ट हो जाएगा, ये वाला सी डब्ल्यू एच में कन्वर्ट हो जाएगा। अब सी डब्ल्यू एच में कन्वर्ट हो गया। अब क्या करें, इसका डीकार्बोक्सिलेशन कर दे तो यहाँ से सी ओ टू निकल जाएगा और हाइड्रोजन इसके साथ आ जाएगा। ठीक है, अब हम देखते हैं इसकी जो रिएक्शन मैकेनिज्म है वो किस प्रकार से होती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है भाई साहब, ये देखना आपको। नोवेंजेल कंडेंसेशन रिएक्शन, इसमें पहले हम जो हमने मेथिलीन ग्रुप वाला जो कंपाउंड लिया है उसको लेना है, उसमें जो अल्फा हाइड्रोजन है, उसमें जो हाइड्रोजन है उसको वहां से रिमूव करना है, उसको H plus के रूप में हमारे को रिमूव करना है। ठीक है, और कार्बेनाइन बनाना है। ठीक है, ये हमारे पास कार्बेनाइन बना।
यानी ये मेथिलीन समूह युक्त कंपाउंड लिया हमने, इसमें से ये जो H है इसको रिमूव किया यहाँ से, तो एक कार्बेनाइन बनता है। C पर नेगेटिव चार्ज आता है उसे कार्बेनाइन बोलते हैं, ठीक है। अब सेकंड स्टेप में क्या होगा कि this carbanion is nucleophilic, ये कार्बेनाइन है, ये न्यूक्लियोफिलिक है, so it can can add to the a molecule of benzaldehyde of carbonyl compound. Okay, अब क्या करना है कि जो बेंजल्डिहाइड है, कार्बोनिल कंपाउंड वाला जो हमारे पास कार्बन है, उस पर ये रिएक्ट करेगा। अब देखिए ये बेंजल्डिहाइड हमने ले लिया, इसमें क्या होगा कि ये डबल बॉन्ड है ना, ये यहाँ से स्प्लिट होता है, कार्बन पे आता है नेगेटिव चार्ज और जो सॉरी कार्बन पे आता है पॉजिटिव चार्ज और ऑक्सीजन पे आता है आपके पास नेगेटिव चार्ज। कार्बन पे पॉजिटिव, ऑक्सीजन पे नेगेटिव, तो जो ये नेगेटिव चार्ज है ये ऑक्सीजन यहाँ पे रिएक्ट करेगा, ठीक है, यानी कार्बन पे रिएक्ट करेगा आपका, ये यहाँ पे जाएगा तो कुछ कंपाउंड बनाएगा हमारे पास ऑक्सीजन एनायन जैसा, ठीक है। ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज है तो ये ऑक्सीजन एनायन कहलाता है। ओके, ये कंपाउंड बन गया। अब हमारे को थर्ड स्टेप में क्या करना है, जो आपके पास ऑक्सीजन एनायन बना था उसको आप क्या कर दो कि एक प्रोटॉन दे दो, ठीक है। अब ये इंटरमीडिएट बना आपके पास, इसको क्या करो आप ऑक्सीजन एनायन का, इसको आप प्रोटॉन दे दो तो ये OH के रूप में हो जाएगा, ठीक है, ये स्टेबल हो जाएगा। अब क्या करते हैं कि फोर्थ स्टेप में हम करते हैं कि this compound loses a molecule of water to form unstable compound, ठीक है। यहाँ से आपको एक वाटर का मॉलिक्यूल हटाना है, रिमूव करना है, तो रिमूव कहाँ से करेंगे आप देखिए यहाँ पे OH है, यहाँ पे H है, तो यहाँ से इस OH और H के रूप में ये H2O के रूप में यहाँ से रिमूव हो जाता है। और जो यहाँ पे देखिए यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन है आपके पास, यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन है, तो ये डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन यहाँ पे हो जाता है, ठीक है, ये कंपाउंड बन गया। अब आपको क्या करना है, इसका हाइड्रोलाइसिस कर देना है। अगर आप इसका हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो क्या होगा कि ये जो आप देखिए C O C double O C two H five है, अगर इसका हाइड्रोलाइसिस करते हैं ना हम, तो ये यहाँ से बॉन्ड ब्रेक होता है और एच टू ओ है ना, एच और ओ एच के रूप में ब्रेक होता है। अब आप देखिए जो एच है वो इसके साथ रिएक्ट करके आपको बना देगा C double O H. Okay, ये C two H five O H alcohol के रूप में यहाँ से रिमूव हो जाती है। तो हाइड्रोलाइसिस आ गया समझ में, यानी इसका हाइड्रोलाइसिस करवाना है, एच प्लस और ओ एच के रूप में वाटर स्प्लिट होगा और एच प्लस जो C double O negative ion है उसके साथ रिएक्ट करेगा और सी डबल ओ एच यानी कार्बोक्सिलिक एसिड जैसा एक कंपाउंड बना के देगा आपको। अब क्या करना है आपको, यहाँ से डीकार्बोक्सिलेशन करना है। NaOH और CaO जहां पे आ जाए, यानी सोडा लाइम जहां पे आ जाए आपके पास, तो आप समझ लेना कि वहां पे आपको डीकार्बोक्सिलेशन करवाना है। यानी डीकार्बोक्सिलेशन करवाने के लिए NaOH और CaO डालना पड़ता है हमारे को, तो हमने NaOH और CaO डाल दिया। अब इसका डीकार्बोक्सिलेशन करवाना है तो डीकार्बोक्सिलेशन कहाँ से होगा, इसमें से आप देखिए यहाँ से अगर ये CO2 निकाल दें हम, तो क्या होगा कि जो हाइड्रोजन है ये यहाँ पे कार्बन के साथ रिएक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे वैलेंसी फ्री, यहाँ पे वैलेंसी फ्री, ये इसके साथ और ये रह जाएगा। C two H five O H बाहर निकाल दिया हमने, यहाँ से दो मॉलिक्यूल यहाँ से निकाला हमने, ठीक है, C two H five O H.
अब इसका डीकार्बोक्सिलेशन करेंगे तो माइनस सी ओ टू करेगा और हमारे को सिनेमिक एसिड मिलता है, ठीक है गाइस। अब हम देखते हैं माइकेल कंडेंसेशन, ठीक है। अब पहले जो ये आपने देखा है माइकेल कंडेंसेशन रिएक्शन, देखने से पहले आप देखिए इस रिएक्शन को, इस नोवेंजेल रिएक्शन को आप देखिए, इसमें देखिए यहाँ पे ये कंपाउंड बन रहा है। अगर हम जो हमारे पास ये कंपाउंड बना है इसकी रिएक्शन इस एथिल मेलोनेट से करवा दें, इस कंपाउंड की रिएक्शन एथिल मेलोनेट से करवा दें तो वो आपका माइकेल कंडेंसेशन कहलाता है। ओके गाइस, ये रहा आपका माइकेल कंडेंसेशन। इसमें आपके पास ये कंपाउंड है, इसकी एथिल मेलोनेट से रिएक्शन करवा दो, यानी हमने जो एल्डिहाइड लिया था उसकी सक्रिय मेथिलीन ग्रुप युक्त जो कंपाउंड है उसके साथ रिएक्शन करवाने के पास हमारे पास जो कंपाउंड बना था, यानी हाइड्रोलाइसिस और डीकार्बोक्सिलेशन करने से पहले का कंपाउंड, अगर उसकी रिएक्शन आप एथिल मेलोनेट से करवा देते हैं तो हमारे पास कुछ ऐसा कंपाउंड बनता है। और ये जो रिएक्शन है पिरिडीन की प्रेजेंस में हो रही है और इसे हम माइकेल कंडेंसेशन रिएक्शन कहते हैं। Okay guys.